हेलो गाइस, आज मैं आपके सामने अपनी मॉर्निंग रूटीन डिस्कस करने जा रही हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ हरी तोरी। उसके लिए मैंने छोटे छोटे प्याज काट लिए हैं, उसमें डाली है हरी मिर्च, हरी तोरी काट के अलग रख ली है और उसके साथ यहाँ पर लहसुन, ढेर सारा लहसुन और साथ में टमाटर। अब मैंने गैस पे कुकर को चढ़ा दिया है। हम हरी तोरी कुकर में बनाते हैं, इसमें सिर्फ दो सीटी ही आती है, उसके बाद हरी तोरी अच्छे से प्रिपेयर हो जाती है। तो अब मैं इसमें ऑयल डाल रही हूँ, ज़्यादा ऑयल नहीं डालूँगी क्योंकि डॉक्टर ने मुझे एडवाइस की है कि ज़्यादा ऑयल सेहत के लिए हानिकारक है, तो थोड़ा कम ऑयल यूज़ करें। तो मैंने अब इसमें ऑयल डाला है, बट वो बहुत ही कम हो गया है, तो मैं इसमें दोबारा से ऑयल डाल रही हूँ। अब मैंने कुकर ले लिया है, उसमें लहसुन डाल रही हूँ और इसे तब तक वेट करूँगी जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। ये गोल्डन ब्राउन हो गया है, तो अब मैं इसमें कटे हुए प्याज और हरी मिर्च डालकर इसे एक बार मिक्स कर लूँगी। और इसके लिए भी मैं वेट करूँगी जब तक जो हमारा प्याज, लहसुन, हरी मिर्च है वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती है। तब तक मैं ग्राइंड कर लेती हूँ टमाटो को। और ग्राइंड किए हुए टमाटो तैयार हैं और मैं इसमें डाल रही हूँ ग्राइंड किए हुए टमाटो। अब मैं इसमें टमाटो प्यूरी जो है वो मैंने डाल दी है और जब डाल दी है उसके बाद मैंने इसको एक बार फिर से मिक्स किया है और फिर हम इसमें जो मसाले हैं वो मिलाएंगे। मैं ज़्यादा मसाले नहीं यूज़ करती हूँ, मेनली तीन इंग्रेडिएंट ही हमारे मेन होते हैं। सबसे पहले जो होता है इसमें नमक, मैंने वन स्पून नमक डाल दिया है उसमें। आप थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। और उसके बाद मैंने इसमें डाल दी है थोड़ी सी हाफ़ स्पून, हाफ़ स्पून से भी कम है जो हल्दी मैं इसमें डाल रही हूँ। और थोड़ी सी मैंने इसमें देगी मिर्च डाल दी है। हरी मिर्च तो हम यूज़ करते हैं लेकिन लाल मिर्च हम बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते, तो मैं उसकी जगह थोड़ा सा देगी मिर्च डाल देती हूँ जिससे सब्जी में थोड़ा कलर भी आ जाता है। अब मैंने इसको एक बार मिक्स कर दिया है, अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब मैं फाइव या टेन मिनट्स वेट करूँगी मसाला हमारा पक जाए। जब तक हमारे मसाले से हमारा जो घी या ऑयल है वो अलग नहीं हो जाता, मैंने दूसरी तरफ पानी बॉईल करने के लिए रख दिया है, क्योंकि मैं मॉर्निंग में एक गिलास हॉट वाटर ज़रूर लेती हूँ और वैदिक को भी देती हूँ। तब तक मैंने ये मसाला हमारा भुन चुका है। अब लास्ट जो हमारा है वेजिटेबल्स, जो मैंने वेजिटेबल कट करके रखी हुई है हरी तोरी, वो मैं अब इसमें डालने जा रही हूँ। तो मैं हरी तोरी इसमें डाल रही हूँ, बट मैं वीडियो जो बना रही हूँ वन हैंड से वीडियो बना रही हूँ, वन हैंड से वर्क कर रही हूँ, तो मुझसे हरी तोरी नहीं डाली गई है। तो मैं वीडियो को साइड पे रखती हूँ और पहले मैं हरी तोरी इसमें डाल देती हूँ और उसके बाद मैं इसकी वीडियो बनानी शुरू करती हूँ। अब मैंने कुकर में हरी तोरी मिला डाल दी है और इसको मिला रही हूँ, अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि मसाला और हरी तोरी आपस में मिक्स हो जाए।
अब इसमें हाफ़ कटोरी मैं पानी भी डालूँगी, क्योंकि हम एकदम सूखी हरी तोरी नहीं खाना पसंद करते, थोड़ी उसमें ग्रेवी होनी ज़रूरी है। तो मैं थोड़ा सा पानी इसमें मिक्स कर देती हूँ और एक बार फिर से मिलाकर मैं कुकर का ढक्कन बंद कर दूँगी और इसके प्रिपेयर होने के लिए रख दूँगी। ये मैंने जो बॉईल किया हुआ वाटर था वो मैंने ले लिया है, बट आप ये मत सोचना मैं बॉयल वाटर से आटा गूंद रही हूँ, ये सिंपल वाटर ही है। वो वाटर मैंने इसलिए दिखाया था क्योंकि पहले वाला वाटर मेरा किसी ने ले लिया था घर के मेंबर में से, तो मैंने उसे दोबारा से बॉयल करने रख दिया था। ये हमारा आटा गूंद चुका है। मैं इसको कुछ टाइम के लिए फ्रिज में रख देती हूँ क्योंकि आज मुझसे आटा थोड़ा सा पतला गूंदा गया था, तो उसे मैं फ्रिज में रख देती हूँ ताकि वो अच्छे से तैयार हो जाए। तो मैंने ये फ्रिज में रख दिया है और अब मैं जा रही हूँ, जो बॉयल वाटर है उससे मैं ग्रीन टी प्रिपेयर करूँगी। यहाँ कुकर में सीटी आने वाली है, तो अब मैंने यहाँ से बॉयल वाटर ले लिया है और बॉयल वाटर ले लिया है। यहाँ मैंने दो कप तैयार कर लिए हैं, एक कप वैदिक के लिए है और सेकंड कप जो है वो मेरे लिए है। बड़े वाले कप जो है वो मेरे लिए है और स्मॉलर कप जो है वैदिक के लिए, क्योंकि वैदिक बहुत नखरेबाज बच्चा है, वो नहीं इतना ज़्यादा बॉयल वाटर पीता है। तो मैं क्या करूँगी, तो बड़े वाले कप में अपना जो लिप्टन टी का पैक है वो मैंने डाल दिया है और अब मैं वहाँ से वाटर लेकर थोड़ा सा वाटर वैदिक के लिए यूज़ करूँगी और थोड़ा बहुत वाटर अपने लिए यूज़ करूँगी। ये वैदिक के लिए मैंने हाफ़ कप से भी कम डाला है और इसमें भी मुझे मिक्स करना पड़ जाएगा क्योंकि ये काफ़ी गर्म हो चुका है। मेरे लिए सफिशेंट है क्योंकि ये एक टी की तरह होती है, एक एनर्जी ड्रिंक होती है एक तरह की ये लिप्टन टी टी जो इसलिए मैं हॉट वाटर में, यहाँ सीटी भी आ गई है, सीटी आ गई है। मैं इसकी आँच जो है वो मीडियम कर दूँगी। सेकंड सीटी चाहे आए ना आए, बट मैं मीडियम आँच तक इसको पाँच मिनट के लिए रख दिया है ताकि ये अच्छे से पक जाए। अब मैं ये डिप कर रही हूँ लिप्टन टी और देखते हैं इसका टेस्ट कैसा है। मैंने फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ, वैसे तो मैंने एनर्जी ड्रिंक पहले भी ली है और बट ये वाला फ्लेवर नहीं लिया, ये लेमन हनी फ्लेवर है। तो मैं अब ये इसे पी कर देखती हूँ ये कैसी बनी है। इसके लिए फाइव मिनट वेट करना पड़ता है। ये मैं रूम में ले आई हूँ ताकि वहाँ, क्योंकि काफ़ी गर्मी लग रही थी, वैदिक यहाँ मस्ती में सो रहा है, इसकी छुट्टी है, अब ये तो नहीं उठने वाला है। तो मैंने सोचा चलो पहले एक टेस्ट सिप टेस्ट करके देख लेते हैं कि कैसी बनी है मेरी लिप्टन ग्रीन टी। तब तक वैदिक के लिए जो वाटर है वो काफ़ी गर्म था, वो ठंडा भी हो जाएगा। तो मैं इसे टेस्ट करके दे, देखती हूँ। वैसे इसका स्वाद थोड़ा सा कड़वा होता है, बट आप बार बार लोगे तो इसकी हैबिट पड़ जाती है और काफ़ी अच्छा टेस्ट आपको पसंद आता है। वैदिक उठ गया है, अब वैदिक अपना जो हॉट वाटर है वो ड्रिंक कर रहा है। इसमें से थोड़ा सा वाटर मैंने बोल दिया है वैदिक को कि वो बचा दे, क्योंकि इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन भी देनी है और उसमें एक लिक्विड मेडिसिन है जो मैं इसको देती हूँ, वो पानी के साथ होती है। जितना पानी होना चाहिए उतनी ही मेडिसिन हम डालते हैं। जो डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया है वो टेन टू ट्वेंटी जो ड्रॉप्स है वो डाल सकते हैं। तो बाकी जो मेडिसिन है वो वैदिक अपने आप ले रहे हैं, ले रहा है। और दूसरी बात ये कि आप सोच रहे होगे कि उठते साथ ही मेडिसिन ले रहे हैं तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आप कभी भी ले सकते हो। बेनिफिट इसका तभी है जब आप मॉर्निंग में खाली पेट लेते हो। या टेन टू फिफ्टीन ड्रॉप्स जो है मैंने वो इसके वाटर में मिक्स कर दी है। वैदिक अभी भी ले रहा है और जबकि इसको ये भूल गया है कि वाटर वाली जो मेडिसिन है वो पहले लेनी है, बाकी जो ये जो टैबलेट्स वाली मेडिसिन है वो बाद में लेनी है। बट अब क्या कर सकते हैं, तो मैंने सोचा कि चलो इसको ऐसे ही दे देते हैं कि अब इसके बाद ये ये वाली मेडिसिन भी ख़त्म करेगा। अब मैंने इसको दे दी है थोड़ी सी हिला के, तो ये इसको पी रहा है। नींद में है, अभी दोबारा सो जाएगा, मुझे पता है ये कहाँ उठने वाला है दस बजे से पहले पहले। लो जी, वैदिक तो सो गया है और मुझे कह रहा था मम्मी देखो sofa cum bed sheet bed set का क्या हाल हो गया है। तो हाँ ये बात सच है, हमें इसे रिपेयरिंग के लिए भेजना पड़ेगा। तो गाइस, तो मैं अब ये ग्रीन टी पीने जा रही हूँ और ये काफ़ी गर्म है, अभी भी मैंने काफ़ी देर वेट भी की है फाइव मिनट्स, बट ये अभी भी गर्म है, बट इसका टेस्ट फिर भी अच्छा है। इस फ्लेवर का टेस्ट काफ़ी अच्छा होता है जो ये हनी और लेमन का होता है। बाकी अगर आप कोई और लेते तो वो ज़्यादा कड़वी होते, तो ये ज़्यादा बेस्ट है। तो अब ये पाउच जो बच गया था तो मैंने सोचा कि मैंने एक यूट्यूब पे देखा था कि ग्रीन टी से जो होते हैं डार्क सर्कल काफ़ी ठीक हो जाते हैं, तो मैं भी ट्राई कर लेती हूँ। जब भी ग्रीन टी पीती हूँ तो बाद में जो पाउच बच जाता है उसको अपने फेस पे अप्लाई कर लेती हूँ थोड़ी देर के लिए और फिर उसके बाद फेस वॉश कर लेती हूँ। अब ये मैं आई हूँ, यहाँ हमने कुकर से बदल दी है और यहाँ पर सब्जी जो है मैंने पतीले में डाल दी है, पैन में डाल दी है और देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। थोड़ा हम ड्राई नहीं खाते हैं, वैसे मोस्टली जो पर्सन है वो ड्राई खाते हैं। मैं नहा धो के तैयार हो चुकी हूँ, लेकिन मैंने ब्रेकफास्ट नहीं किया क्योंकि टाइम काफ़ी हो चुका है और मेरी गाड़ी जो बाहर आ गई है वो काफ़ी वेट कर रही है। तो मैंने सोचा कि थोड़े से फ्रूट्स स्कूल में ही ले चलते हैं और वहीं पे हम स्कूल में फ्रूट्स को एंजॉय करेंगे, वहीं पे खाएंगे और वहीं हमारा ब्रेकफास्ट हो जाएगा। तो मैंने इस फ्रूट्स में लिया है पपाया, उसे स्मॉल पीसेस में कट कर रही हूँ। थोड़ा सा बनाना ले लिया है, बनाना मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है इसलिए मैं थोड़ा सा ही कट कर रही हूँ। एक टिफ़िन में मैंने जो डाल दिए हैं इसमें dry fruits, mix dry fruits हैं, वैदिक के पापा लेकर आए थे, तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। मैं अभी रैपर भी दिखा दूँगी इसका कि किस ब्रांड के हैं, ये गुड लाइफ ब्रांड के हैं, तो काफ़ी अच्छे हैं ये। और एक एप्पल भी मैं साथ में लेकर जा रही हूँ, मैंने एप्पल को भी कट नहीं किया है और ये मैं बंद करने जा रही हूँ। बट ये क्या हुआ, ढक्कन इधर उधर हो गया तो कवर जो था वो अपोजिट लगने लगा था तो मैंने अब उसे ठीक कर दिया है। अब इसके बाद मैं इसे पैक करूँगी अपने बैग में। बैग में मैंने डाल दिया है फर्स्ट टिफ़िन, फिर उसके बाद सेकंड टिफ़िन, और जो एप्पल है वो मैं एज़ it is पूरा का पूरा एप्पल अपने बैग में डाल रही हूँ। टाइम मिला तो मैं इसे खा लूँगी। और उसके बाद मैं तैयार हो गई हूँ गाइस। अब मैं स्कूल जा रही हूँ और वैदिक मेरी यहाँ वीडियो शूट कर रहा है। मेरी गाड़ी थोड़ी दूर आती है तो मुझे तब तक वॉक करनी पड़ती है, ज़्यादा दूर नहीं है, टू किलोमीटर टू किलोमीटर तो कह रही टू मीटर का डिस्टेंस है। ये मैं स्कूल पहुँच गई हूँ और ये मेरा जो ऑफिस है। तो गाइज़ यहीं पर मैं अपना व्लॉग बंद करती हूँ। प्लीज़ मेरे व्लॉग को लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरा चैनल, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब my channel also. इसी तरह के व्लॉग मैं आगे भी लेकर आऊँगी। अभी थोड़ी वीडियो में थोड़ी प्रॉब्लम आ गई थी, मुझे पता नहीं चला कैसे शूट करनी है, तो वो थोड़ी बहुत ऐसे चल रही है, उसे इग्नोर करें और लाइक।